आज हम आपकों बताने जा रहा है फिल्म घात के बारे में जी हाँ, फिल्म का टाइटल सुनके ही आपको लग रहा होगा कि काफी एक्शन भरी फिल्म होगी तो चलिए आपको मिलवाते हैं इस फिल्म के प्रोडूसर दिनेश के स्वानी से जिन्हों ने अपनी इस फिल्म के बारे में विस्तार से हमें बताया कुछ बताये about Ghat के बारे में कब तक रिलीस की प्लानिंग है Ghat की अमारी रिलीसिंग की प्लानिंग एप्रेल एंट तक है सेंसर से अभी अबने डाला है और एक्सपेक कर रहे है बग जल्दी सेंसर से और उसी तरह से जैसे मेरे दर्शागो गो टेलर बहुत पसंद आया है मुजिक अप्तर लाँच के जाएगा मुजिक हम एक्सपेक कर रहे हैं विदिन आ वीक उसे लाँच करने का और मेरे दर्शागो गो बहुत पसंद आएगा बहुत एक अच्छी टाइप का मुजिक जो भौत ताइम से बोच्पुरी में देखने नहीं मिला है वो देखने मिलेगा मेरे दर्शागो गात एक तरह से सब चीजों से वो भरी हुई है अच्छी आप उसमें कह सकते हैं एक अच्छा रासा एक उंदा टाइप का एक्शन किया गया है और रोमैंटिक भी है और एक पारिवारिक भी है फिल्म की शूटिंग राजपिपला में हुई थी अठाइस दिन में हमने पिच्छ को वन शिलूल में खतम किया था गाने बने सब कुछ अल्टुगेदर एक ही टाम पर खड़ता है अब बॉलिवूड को छोड़ चुका था नाइटीएट में बट सतेंदर मेरे दोस्ट विजय कुमार जो की इस पिच्छ के प्रोडूसर भी है उन्हें ने मुझे उसाइद किया कि वापस इंडुष्री में कदम रखा जाए तो में आया हूँ कौन से बॉलिवूड को फिल्में को सताएंगे बॉलिवूड में पापा कहते है कि यह और काफी एच शोड की है और काफी राम शोड भी करता था मैं तभी आपने मॉडलोगा था मॉडलोगा था कि अपने अपने आपने यह इस ही और को घूप दिगा है यह सुट करने के लिए और उसे एक्षपकरर कर रहे तक तो देखा आपने एक्टर और प्रोड्यूजर दिनेश केस्वानी को कितनी उमीद है अपनी स्रिम से आपको ये वीडियो और ये इंटर्व्यू कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताईएं झाले अगूर अगूर बताई है अपनी स्क्राव में कितनी स्क्वार तेंटर्व में वीडियो और बताईएंगा ये वीडियो की आपको ये गलसे आपको ये लिजकर पलेखा जावाएं